हेलो दोस्तों, हमारा आज का टॉपिक है Faraday's law of electrolysis. जो FARADAY ने विद्युत अपघटन के नियम दिए थे, उन नियमों का किस प्रकार से उपयोग करना है और उन पर बेस्ड जो क्वेश्चंस आते हैं, numericals आते हैं, उनको हमें किस तरह से सॉल्व करना है। तो कुछ चीज़ें हम बात करेंगे FARADAY लॉ के बारे में। तो हमारा टॉपिक है Faraday's law of electrolysis, Faraday के विद्युत अपघटन के नियम। दोस्तों, जो FARADAY ने बताया था वो दो आपके रूल बना करके एक्सप्लेन किया उसने सब कुछ को, तो हम एक एक करके उसके बारे में बात करेंगे। पहले एक चीज समझ लें, इलेक्ट्रोलाइसिस का मतलब क्या है। नाम देखें, electrolysis, lysis means breakdown, टूटना, in presence of electric current. Simple, electric current की प्रेजेंस में हम किसी अपने सॉल्यूशन के अंदर, इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन के अंदर करंट फ्लो करें and in presence of that electric current वो अपने कॉन्स्टिट्यूएंट आयंस में डिसोसिएट हो जाए, टूट जाए, that process is called electrolysis या विद्युत अपघटन इसको कहा जाता है। तो FARADAY ने इस विद्युत अपघटन या electrolysis means breakdown in presence of electricity से रिलेटेड क्या कॉन्सेप्ट दिए थे। पहला सुने, सबसे पहली चीज वो क्या कहता है, एक कॉमन सेंस की चीज है, आप देखें इस चीज को। Suppose we are electrolysing molten NaCl, हमने इसके अंदर पिघला हुआ सोडियम क्लोराइड लिया हुआ है और हम उसका इलेक्ट्रोलाइसिस करवा रहे हैं। We know that Na plus ions will move towards negative electrode, जो यहां पर कैथोड है, और Cl minus ions जो होंगे वो एनोड की तरफ मूव करने वाले हैं। इस सोडियम क्लोराइड के इलेक्ट्रोलाइसिस से मुझे कैथोड पर सोडियम मेटल मिलने वाली है, जबकि एनोड पर क्लोरीन गैस मिलने वाली है। दोस्तों, अमाउंट कितना बनेगा ये डिपेंड करेगा चार्ज पर। ये ब्रेकडाउन मैं करवा रहा हूं, NaCl का ब्रेकडाउन करवा रहा हूं, और इस ब्रेकडाउन को करवाने के लिए मैंने छोटी बैटरी ली है। छोटी बैटरी आप ऐसे समझें, मैंने वो स्कूटर की या बाइक की जो बैटरी होती है वो लगाई है पहले, तब मैं इस काम को करवाऊं। और दूसरा काम मैं वो ट्रक की बड़ी वाली बैटरी आती है उसको लगा करके तब उससे इलेक्ट्रोलाइसिस करवाऊं। तो क्या दोनों कंडीशंस में ये डिपॉजिटेड अमाउंट या लिबरेटेड गैस का अमाउंट होगा वो इक्वल होगा? डेफिनेटली नहीं। जो छोटी बैटरी आप यूज करेंगे, जो कम चार्ज देगी, क्यू की वैल्यू जिसके लिए कम होगी, उस बैटरी में जो डिपॉजिटेड अमाउंट होगा वो कम होगा उस केस में। और अगर मैं ज़्यादा एफिशिएंसी का सोर्स यूज करूंगा जो चार्ज ज़्यादा देगा, तो डेफिनेटली वहां डिपॉजिटेड अमाउंट जो होगा वो निश्चित रूप से ज़्यादा होगा। इसको लॉ की फॉर्म में FARADAY ने क्या बताया था? FARADAY ये कहता है कि जब आप किसी इलेक्ट्रोलाइट का इलेक्ट्रोलाइसिस करवा रहे हो, in that case amount of matter deposited और liberated at any electrode is directly proportional to charge. इसमें अमाउंट मैटर का कितना डिपॉजिट या लिबरेट होगा वो डिपेंड करेगा चार्ज पे। W is directly proportional to Q, और Q यहां पर चार्ज है कूलाम में। दोस्तों Q charge क्या होता है? चार्ज होता है करंट इनटू टाइम। तो मैं लिख सकता हूं W proportional to IT, और यहां प्रोपोर्शनल हटा के कांस्टेंट लगाते हैं W equals to ZIT। ये आपका Faraday फर्स्ट लॉ का इक्वेशन है जो मैंने आपके सामने लिखा कि अगर आपको किसी इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन में आप इलेक्ट्रोलाइसिस करवा रहे हैं, इन that case किसी इलेक्ट्रोड पर कितना मैटर डिपॉजिट होगा या कितनी गैस लिबरेट होगी, that amount can easily be calculated by this equation. Amount charge पे डिपेंड करेगा, जितना ज्यादा चार्ज आप देंगे डिपॉजिटेड या लिबरेटेड अमाउंट जो है वो उतना ही ज्यादा होगा। तो W की वैल्यू आई ZIT, यहां जो Z होता है ना, ये Z होता है E over 96500 IT, और यहां पर जो E है that is equivalent mass, जिसको तुल्यांकी भार कहा जाता है। और इक्विवेलेंट मास निकलता कैसे है? इक्विवेलेंट मास निकलता है molar mass upon balancing factor. तो आप इक्विवेलेंट मास यूज करें या E की जगह पर, और इक्विवेलेंट मास यूज करके ये करंट है, ये टाइम है, करंट एम्पियर में, टाइम सेकंड में आपको लेना है। आप निकाल सकते हैं इजीली कि इतना चार्ज अगर दिया जाएगा तो उस कंडीशन में इलेक्ट्रोड पर कितना मैटर डिपॉजिट होगा या कितनी गैस लिबरेट होगी। ये आपका पहला लॉ है, Faraday's first law of electrolysis. तो मैं इसका जो फाइनल कंक्लूजन है उसको यहां पर लिख देता हूं, क्योंकि हम इस पर बेस्ड numericals कुछ करने वाले हैं। फर्स्ट लॉ में हमारे सामने ये निकल के आया that W equals to ZIT, और Z की वैल्यू पुट करके आया W equals to E over 96500 and IT। यहां पर E equivalent मास है, I current है और T जो है वो टाइम है। ये पहली कंडीशन है Faraday की। दूसरी चीज क्या कहता है Faraday? दूसरी चीज ये कहता है Faraday अपने सेकंड लॉ में कि भाई पहली चीज हमें यह पता चल गई कि अगर हम किसी इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन के अंदर करंट फ्लो करते हैं तो मैटर का कितना अमाउंट डिपॉजिट या लिबरेट होगा ये चार्ज पे डिपेंड करता है। बिल्कुल ठीक है, मान लिया। लेकिन क्या अलग अलग इलेक्ट्रोलाइट्स के केस में अगर मैं इक्वल चार्ज दूं तो डिपॉजिटेड या लिबरेटेड अमाउंट जो होंगे इलेक्ट्रोड्स के, क्या वो इक्वल होंगे? तो उसके लिए उसने कुछ एक्सपेरिमेंट किए, रिजल्ट देखे। जैसे मैं एक सिंपल सा एग्जांपल यहां पर ले रहा हूं, दो इलेक्ट्रोलाइट ले लिए। जैसे सपोज मैंने क्या किया, इन दो इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशंस के अंदर ये दो हैं, इसमें भरा हुआ है सपोज कॉपर सल्फेट है, इसमें सपोज सिल्वर नाइट्रेट है। मैंने ये दो इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशंस लिए और मैं इन दोनों इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशंस में इक्वल करंट इक्वल टाइम के लिए मींस बराबर चार्ज दे रहा हूं। तो क्या कॉपर और सिल्वर के जो डिपॉजिटेड अमाउंट्स होंगे इलेक्ट्रोड्स पर वो इक्वल होंगे? डेफिनेटली नहीं। क्यों? वजह समझे। जैसे मैं 1 मोल इलेक्ट्रॉन का एडिशन करता हूं सोडियम पर, Na+ पर, सोडियम आयन पर, then it will give 1 mole of sodium, that is 23 gram. But अगर मैं Mg2+ पर 1 मोल इलेक्ट्रॉन का एडिशन करता हूं, गौर से सुने, Mg2+ को Mg में रिड्यूस करने के लिए दो इलेक्ट्रॉन चाहिए और हम एक इलेक्ट्रॉन प्रोवाइड कर रहे हैं केवल, then half mole will be converted into Mg metal. It means अगर 1 मोल इलेक्ट्रॉन आपने दिया है ना 1 मोल Mg2+ के लिए, तो पूरा 1 मोल Mg deposit नहीं होगा, हाफ मोल होगा। मींस ये अमाउंट जो होगा वो कितना होगा, 12 ग्राम होगा। जबकि अगर यहाँ 2 मोल इलेक्ट्रॉन दे देते तो Mg2+ पूरे दो इलेक्ट्रॉन्स को लेकर के 1 मोल Mg बना देता, यानी 24 ग्राम बना देता। तो दोस्तों कंक्लूजन ये निकल करके आ रहा है कि अगर अलग अलग इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशंस के अंदर इक्वल करंट दिया जाए इक्वल टाइम के लिए या इक्वल चार्ज दिया जाए, in that case amount of matter deposited और लिबरेटेड एट इलेक्ट्रोड, इसको मैं 1 नाम दे देता हूं इलेक्ट्रोलाइट को, इसको नाम दे देता हूं 2। तो जो अमाउंट होगा जो इसमें इलेक्ट्रोड पर डिपॉजिट होगा या लिबरेट होगा वो इसके इक्विवेलेंट मास पे डिपेंड करेगा। जिसका इक्विवेलेंट मास ज्यादा होगा उसका अमाउंट ज्यादा डिपॉजिट होगा और जिसका इक्विवेलेंट मास कम होगा उसका कम अमाउंट डिपॉजिट होगा। It means that W1 proportional to E1 and for this solution W2 is directly proportional to E2। Equivalent mass पे डिपेंड करेगा। तो अगर हमें इक्विवेलेंट मास पता है और किसी एक के अंदर डिपॉजिटेड अमाउंट पता है तो रिलेशन निकाल सकते हैं ना आराम से। W1 proportional to E1 है, W2 proportional to E2 है, then W1 upon W2 equals to E1 upon E2।
सपोज इसमें कॉपर सल्फेट, इसमें जिंक सल्फेट है, मुझे कॉपर का अमाउंट पता चल गया यानी W1 पता चल गया, तो मैं कॉपर और जिंक के इक्विवेलेंट मास को यूज करके W2 आराम से कैलकुलेट कर सकता हूं। तो FARADAY ने दो बातें बताई। पहली चीज FARADAY ये कहता है, अगर आप किसी सेल के अंदर इलेक्ट्रोलाइसिस करवा रहे हैं तो इलेक्ट्रोलाइसिस करवाने पर आपके किसी भी इलेक्ट्रोड पर डिपॉजिटेड या लिबरेटेड जो मैटर का अमाउंट होता है, that amount is directly proportional to charge. कितने करंट को कितने टाइम के लिए आपने पास किया उस पर डिपेंड करेगा। और दूसरी चीज, अगर डिफरेंट इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशंस को इक्वल चार्ज दिया जाए, मींस बराबर करंट बराबर टाइम के लिए पास किया जाए, तो किसी इलेक्ट्रोड पर कितना मैटर डिपॉजिट या लिबरेट होगा ये उसके इक्विवेलेंट मास पे डिपेंड करता है। That is all about Faraday's law of electrolysis. ये दो चीजें बताई हैं उसने। तो एक तो कंक्लूजन ये है, दूसरा ये है। बात करें आगे की, तो जो FARADAY है that is a unit of charge. Faraday आपके चार्ज की यूनिट है and 1 Faraday is charge of 1 mole electrons. एक मोल इलेक्ट्रॉन्स के चार्ज को 1 FARADAY बोला जाता है। तो दोस्तों 1 FARADAY का मतलब हुआ 1 मोल में इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, 6.022 into 10 power 23, और एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज कितना होता है 1.6 into 10 power -19 coulomb. और ये रिजल्ट कितना आता है 96487 कूलाम अप्रोक्सीमेटली। तो इसको लिख दिया जाता है कितना, 96500 कूलाम। ये यूज की जाती है 1 FARADAY के लिए वैल्यू कूलाम में। और दोस्तों 1 FARADAY चार्ज जो होता है that is charge of 1 mole of electrons. अब इस पर बेस कुछ क्वेश्चंस कैसे करने हैं सुनिए। पहला क्वेश्चन ये है, सपोज कि कॉपर सल्फेट और सिल्वर नाइट्रेट सॉल्यूशंस के अंदर, गौर से सुनिएगा, कॉपर सल्फेट और सिल्वर नाइट्रेट सॉल्यूशंस उनको बराबर चार्ज बराबर मतलब बराबर करंट बराबर टाइम के लिए उनमें पास किया गया। तो अगर सिल्वर सपोज 10 ग्राम डिपॉजिट हुआ है तो कॉपर कितना डिपॉजिट हुआ होगा ये पूछा जाए। Means this question is based upon second law of Faraday. तो दोस्तों इसका इक्विवेलेंट मास 108 है, इसका इक्विवेलेंट मास होगा आपका 63.5 डिवाइडेड बाय 2 मीन्स हुआ आपका 31.75। ये E1 है, ये E2 है, ये W1 है, W2 पूछा है। Then W1 upon W2 equals to E1 upon E2। तो आप W2 निकाल सकते हैं आसानी से। W2 की वैल्यू क्या होगी? W1 E2 upon E1। W1 की जगह ये रखें 10 ग्राम, E2 की जगह ये रखें, E1 की जगह ये रखें, आंसर आपके सामने होगा। तो इस तरह के numericals तो पूछे जाते हैं FARADAY के सेकंड लॉ पर बेस्ड। अब बात करें फर्स्ट लॉ की। क्वेश्चन पूछा जाए कि मैग्नीशियम सल्फेट के इलेक्ट्रोलाइसिस से 48 ग्राम मैग्नीशियम ऑब्टेन करना है, कितना चार्ज रिक्वायर्ड होगा या कितने मोल इलेक्ट्रॉन रिक्वायर्ड होंगे, इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाए। तो दोस्तों MgSO4 के अंदर Mg पर चार्ज क्या है? +2। MgSO4 में Mg पर चार्ज क्या है? +2। And if you want to reduce it into Mg then 2 mole electrons are required. और 1 मोल Mg2+ को Mg में रिड्यूस करने पर जो Mg का अमाउंट बनेगा वो कितना बनेगा? 24 ग्राम। 24 ग्राम मैग्नीशियम ऑब्टेन करने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन्स रिक्वायर्ड हैं? 2 mole electrons. Means 24 gram Mg is obtained by 2 moles of electrons. तो 1 ग्राम कितने से मिलेगा? 2/24। तो बनाना कितना है? 48 ग्राम। 2/24 into 48 means 4 mole electrons. ये इजीली कैलकुलेट कर लिया हमने कि 4 मोल इलेक्ट्रॉन इसके लिए रिक्वायर्ड होंगे। और दूसरी चीज, अगर बात पूछी जाए चार्ज की, तो 4 मोल इलेक्ट्रॉन का चार्ज कितना हो गया? 4 FARADAY. 4 FARADAY चार्ज चाहिएगा इसके लिए, और इसकी वैल्यू कितनी आएगी? 4 into 96500 coulomb. आसानी से अपन निकाल सकते हैं। इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं कि भाई इतना अमाउंट इसका डिपॉजिट करना है इसके इलेक्ट्रोलाइसिस से, तो आप ये कैलकुलेट करके बताइए कि ये मतलब कितना चार्ज उसके लिए रिक्वायर्ड होगा या कितने मोल इलेक्ट्रॉन रिक्वायर्ड होंगे। एक चीज निकाल लो, दूसरी चीज ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो जाती है। इसके अलावा दूसरा क्वेश्चन ये आता है कि जैसे कैल्शियम कार्बोनेट का इलेक्ट्रोलाइसिस करवाया गया तो 5 FARADAY चार्ज दिया गया है, तो बताइए कितना कैल्शियम डिपॉजिट हुआ होगा। दोस्तों कैल्शियम कार्बोनेट में कैल्शियम पे चार्ज +2 है और हमें इस Ca+2 को रिड्यूस करना है अगर Ca में, तो 1 मोल Ca2+ के लिए 1 मोल Ca obtain करने के लिए 2 FARADAY चार्ज चाहिए, मींस 2 मोल इलेक्ट्रॉन चाहिए। तब कैल्शियम मिलता है 40 ग्राम, मींस 1 मोल। 2 मोल इलेक्ट्रॉन का मतलब कितना चार्ज हो गया, 2 FARADAY चार्ज कैलकुलेट हो गया बस। 2 FARADAY से कितना मिलता है 40 ग्राम, 1 FARADAY से कितना मिलेगा 40/2, तो 5 FARADAY से कितना मिलेगा 40/2 इंटू 5, आपका कितना आ गया 100 ग्राम। सिंपल। दूसरी डायरेक्शन आपसे पूछा जाए कि भाई इतने FARADAY चार्ज है तो मैटर कितना डिपॉजिट होगा या इतना मैटर डिपॉजिट करने के लिए कितना FARADAY चार्ज चाहिए। इस तरह के दो तरह के क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं किससे related, Faraday's law of electrolysis के फर्स्ट जो पार्ट है, फर्स्ट लॉ ऑफ FARADAY, उसमें से दो तरह के क्वेश्चंस बनते हैं, या तो चार्ज दे करके अमाउंट पूछेगा या फिर अमाउंट दे करके चार्ज पूछेगा। तो ये बात हुई Faraday's law of electrolysis और इससे रिलेटेड numericals की। आपके कोई भी डाउट्स क्वेरीज हो तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Thank you.